क्लास्ट यवी कॉंप 2019 पैटन समिस्टर 6 सब्जेक्ट कॉस्ट एंवर्स अकांटिंग 3 तॉपिक प्रैसिंग डिसिजन प्रैसिंग डिसिजन सा आजापन सव्था प्रॉब्लिम आनिते सा सॉलुशन पाना रहोथ अगोधर प्रॉब्लिम सम्जाउं ख्या हाँ प्रॉब्लेम निराली प्रॉब्लिकेशन चा उस्तका मतला एक बुक मतला तउथा प्रॉब्लेम ही बीलक्स लिमिटेड डॉंबिवली है सर्टन कोस्ट अकांटिंग प्रॉब्लम्स इन कॉंपिटेशन ओफ उनिट मार्केट प्रॉब्लिकेशन अंडर मोनोपोलिस्टिक कंडिशन और कॉंपिटिटिव कंडिशन पूर्ण, स्वर्धा, आणि, मक्तेदारी अशा डॉन कंडिशन मधे कॉस्ट अकांटिंग करता स्थामना एका उनिट सा क्याकुलेशन कराई से स्मॉल पॉकेट क्यालेटर सा त्या मधे कंपणी ला अड़स नेता ही पॉर्स संगिला A. Under monopolistic condition, ति इस एस्टिम एत 5,000 SMALL POKET कल्पुलेटर जोड बनुबटिछर अंड सोल in monopolly market to earn certain while viable profit and be under competitive condition, it is estimated that 10,000 small pocket calculator should be manufactured and sold in the competitive market to earn certain viable profit. Under both the conditions, the desired profit is targeted at Rs. 150,000 with marginal cost of Rs. 120 per calculator and rigid cost, means fixed cost, Rs. 50,000 only. We have two conditions in the calculation. One is the monopolistic condition. In the monopoly condition, there are 5,000 small pocket calculator manufacture and sale. And in the competitive market, there are 10,000 small calculator manufacture and sold. In both conditions, the desired profit, the required profit is $150,000. And in both conditions, the marginal cost is $120,000, cash pramani fixed cost, the rigid cost is $50,000. You are required to calculate unit selling price, both under monopolistic condition and competitive condition. We will calculate is $1,000. So, we are able to calculate the selling price. So, if you know, the selling price might be $ RAM, not everything is $1,000, we will furnish thecios $1. We will be able to notion $1 in price with $2,000 and that's a $1,000. imiento tohty $5,000. So, we will need implementation that X is selling price per unit. So, hence, sales is equal to monopolistic condition मदे किची sales कराले सांगित ले 5,000 unit. मा 5,000 गुनी ले X के ले मनज़स किती ये तील 5,000 X. Variable cost किती सांगित ले आपलेला 120 सांगित ले ले. मा 120 गुनी ले unit size 5,000 गुना कर करून amount ले सहाल आख रुपे fixed cost दिलेले है 15,000 आणि desire profit आए 1,25,000 आता इथे आपन जो formula आपर सोए तो contribution चा फोर्मिलाव आपर सोए कि contribution आपन दोन पर्दतीने काडू शब्तो एक sales मदून variable cost वाजा कि ले तरी contribution मेंत आणि दुसरा fixed cost आणि profit चीजर आपन बेरिकेली तरी आपलेला contribution मेंत मद calculation आपन ट्या पर्दतीने करना रे equation बांदाइचा वेर sales minus variable cost is equal to fixed cost plus profit मद sales मदून variable cost वाजा कराइची sales आप देला माइच नाई करन के आपन 5000 unit गुने ले x मनदी 5000 x केत ले उनुंतसे चलिहा 5000 x वाजा variable cost वाजा इथे calculate के लिए सहा लाग रुपे बरोगन fixed cost problem मदे दिलेली आपला लाग 15,000 plus require profit के वाजा प्रोफित आए एक लाग 15,000 आदा mathematics सरूल आपनी थे वापर ना रहो हे जिस सहा लाग है हे आपन इकडे पाठो नारे मन इकडे माइनस होते जातान ना प्लस ला जाती आणी 5000 x ता सिस्ठे वाई चे सो 5000 x is equal to 50,000 plus 1 lakh 50,000 plus 6 lakh हेंची बेरी सके ली आफ्टर एडिशन और प्री अमांट रुपीज 8 lakh 5000 x is equal to रुपीज 8 lakh आता हे 5000 इकडे पाठवा x बरोबर 8 lakh खला 5000 नी भाग देज़गा इकडे 5000 गुना कराले होते जातान ना भागा कराला जातील एकडे बरोबर 8 lakh 6500 कैंसल के लिए आने पाठ में 800 लभाग दिला x बरोबर 1.60 रुपे पर युनिट मोनोपोलिस्टिक कंडिशन मदे सेलिंग प्राइस पर युनिट आले लिया ही 160 पर युनिट क्यान अंतर जांड पुंपितिटिव कंडिशन मदे कअडे सक्टिक है in दिए असका कमडिशन अवुनिट अन्दर पुंपितिव कंडिशंट मदे खिया वेतर्स अजुन लिए एक्स इच्छिट सेलिंग प्रिस पर इन ना सेलिंग प्राइज अपन्ग एक्स मांते तेलिंग प्राइज एक्स हैंस तेल्स इपल दू अधा कॉंपटिटिव पंदिशन मदे किति संगितले तुनिट अपले तेन थाजन मां 10,000 इन्टो एक्स इसईपल तो 10,000 एक्स तो सेल्स इसएपल तो 10,000 एक्स variable कोस्ट इसपल टो 120 पर इनित संगित उति इन्टो 10,000 उनित इसपल तो 12 Лक बारा लक रुपे fixed cost fixed expense याहे तेवड़ चाहे 50,000 और require profit पन आहे तेवड़ चाहे एक लाग पनना सदर दोनी condition मदे same profit सांविटला होता माता calculation करा same formula पन वापर चोए where sales minus variable cost is equal to fixed cost plus profit 10,000 x minus 12,00,000 is equal to 50,000 plus 1,50,000 मां बारा लाग इकड़े पाठवा 10,000 x is equal to 50,000 plus 1,50,000 plus 12,00,000 calculation करों 10,000 x is equal to 14,00,000 आण इम दहाजर इकड़े पाठवा भागा कराला जाती x is equal to 14,00,000 upon 10,000 units इमां 17,00,000 भागी ले 10,000 00 cancel के ले चार चार आणि आपन भाग दिला एकल ने एकड़े चारीस ला मंगो उत्तराला एकड़े चारीस एकड़े चारीस पर उनिट मंजे competitive condition मदे एका उनिट ची selling price आले लिया है एकड़े चारीस पर उनिट आणि monopolistic condition मदे आले लिया है एकड़े साट पर उनिट खाल चोड़े अर घ्या देरफोर उनिट सेलिंग प्राइस अंडर monopolistic condition रुपेज 160 और competitive condition रुपेज 140 आता verification करूंता हिसे verification compulsory नहीं verification कराईला स्थांगे तले verify मानंतर verification कराईता बगा verification करने से तिया अपने table प्यार के लिए ला है particular monopolistic condition चे 5000 आणि competitive condition चे 1000 आणिट है सेलिंग प्राइस 160 इकड़े competitive मादे 140 लेस variable cost दो निकड़े सेम हाई 120 120 कि वज़ा के लिए 107 मादों 120 गेले contribution आलो इकड़े 40 इकड़े आलो विज आणि fixed cost जी आहे तर्थी fixed cost अपन इखे गेत लेले आहे दहा कसी आली ते संके अपले ला fixed cost टोटल मदे दिलेली होती 15 सजर आणि 15 सजर आला 5000 ने भाग दिला सरूत तरेत दहा आणि इकड़े 15 सजर आला 10 अजर ने भाग दिला सरूत तरेत पाच मनों less fixed cost दहा इकड़े पाच desire profit दिवा require profit जो monopolistic condition मदे आले लाहे तो आले लाहे 30 रुपे पर unit आणि competitive condition मदे आले लाहे 15 रुपे पर unit आणि आपन calculation के लेला आणि आपन काड़ लेला जो उत्तर आहे 170 रुपे पर unit monopolistic condition मदे आणि competitive condition मदे 140 रुपे पर unit से verify जा लेलाहे इथे आपला चार नंबर जो प्रॉब्लेम आहे तो complete जा लेलाहे हाफ प्रॉब्लेम जात अपलाला दोन कंडिशन सांगितले होत्या आणि किती युनिट मैनेफेक्ट्चर आने sold करेचे के लेले होते desire to require profit लेला होता variable cost लेली होती आणि fixed cost लेली होती क्यामसर अपन दोनी condition मदे selling price per unit ही calculate के लेले मुनुपोलिस्टिक कंडिशन मदे 164 unit आली आणि next जिया है competitive market जो competitive condition मदे आपले आले लिया है 140 per unit आणि आपन दाइस वेरिपिकेशन करूं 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 पाई लेला ही युथे आपला pricing decision सा चार नंबर जा जी प्रॉब्लेम आही तो complete जा लेला ही thank you